अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगेन से आपको वेलकम करती हूँ अपने YouTube channel Noor boutique official पे। तो आज नूर आपको सिखा रही है किस तरह से आप अपने दुपट्टे को बुटीक स्टाइल में रेडी कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने मशीन का नॉर्मल फुट हटा के तो मैंने हाफ़ फुट इसको चढ़ाया जो हम पाइपिंग के लिए यूज़ करते हैं। इसको चढ़ाने का मकसद ये है कि देखिए हमारी लेस जो है ये सितारी वाली लेस है और डबल इसकी पट्टी है, डबल पलाई में ही बनी हुई है लेस, दोनों साइड पे इसकी सितारी है। तो इसके लिए मैंने पहले फ़र्स्ट फुट से भी इसको ट्राई किया था और उसके बाद मैं अपने फुल एक्सपीरियंस के बाद आपसे ये शेयर कर रही हूँ कि आप इसको इस फुट के साथ लगाएं। इस फुट से लगाने का फ़ायदा ये है कि आपकी लेस की स्लिप नहीं होगी और बिल्कुल जहाँ पे आपने इसको पकड़ के रखा है बिल्कुल उधर ही आपकी सिलाई आएगी। और यहाँ पे आप एक चीज़ और देख सकते हैं कि लेस की जो सिलाई है वो बिल्कुल एजिस के ऊपर आ रही है, बिल्कुल भी सितारी के ऊपर सिलाई नहीं आएगी। अगर लेस के ऊपर सिलाई आती है सेंटर में तो आपको पता है लेस बहुत ख़राब हो जाएगी, सितारी के ऊपर मोटे मोटे से सुराख हो जाएंगे जो लेस की खूबसूरती को ख़त्म करेंगे। तो इस तरह मैं ना मैंने इसकी कोई फोल्डिंग की है, साइडों से एक एक इंच या हाफ हाफ इंच का कपड़ा छोड़ के मैंने इसको लगाना शुरू किया था। और ये देखें जहाँ पे हमने कॉर्नर बनाना है इस तरह यहाँ से निकाल लेना है और जिस साइड से हम लेस की सिलाई लगा रहे थे उस साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेस को निकाल के तो आधा इंच इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके तो इस तरह एक साइड आपने बंद कर लेनी है, जिस तरह मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह। बस ये हो गया। और यहाँ पे भी आप चाहें तो एक दो स्टिचेस लगा लें बिल्कुल कॉर्नर के ऊपर, ना चाहें तो ना भी लगाएं क्योंकि हमें एक साइड कवर करनी है और इसका बनाना है कॉर्नर। तो इस तरह ये हो गया। अब इसको खोलते हैं, देखें खूबसूरती के साथ ये डन हो गया। और हमने दुपट्टे की फोल्डिंग बिल्कुल भी नहीं करनी। और अंदर अंदर वाली साइड पे इस तरह मैंने अब दूसरी साइड से भी लेस को जॉइंट करना स्टार्ट कर लिया दुपट्टे के ऊपर। आप चाहें एक इंच कपड़ा बाहर को हटा दें, डेढ़ इंच हटा दें, हाफ इंच, जितना भी आपके पास आप देखते हैं कि दुपट्टा हमारा बड़ा है अगर, तो आप इसको ज़्यादा कपड़ा भी छोड़ सकते हैं या फिर पहले भी आप दुपट्टे के साइज़ को एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसी तरह मैं सारे दुपट्टे के ऊपर लेस लगा लूँगी। देखें कि मैं किस खूबसूरती के साथ इसको लेस को अटैच कर रही हूँ, बिल्कुल स्ट्रेट सिलाइयाँ आ रही हैं मेरी। और ये चूँकि लेस इस तरह की है कि यहाँ पे टेढ़ी मेढ़ी सिलाई बिल्कुल भी हम इसको कर नहीं सकते हैं, हमारी सीधी सिलाइयाँ लाना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा कॉर्नर भी मैं इसी तरह से डन करूँगी। हाफ इंच को लेस को बढ़ाकर तो एक साइड इसकी मैं हाथ की सुई की मदद से मैं इसको जॉइंट कर लूँगी यहाँ से। तो ये हो गया। यहाँ से भी इसको खोलेंगे तो देखें ये भी कॉर्नर नीटली डन हो चुका है इस तरह से।
ये भी डन है। तो यहाँ से भी मैं मशीन के साथ दोबारा से सिलाई शुरू करूँगी। इसी तरह मैं चारों तरफ दुपट्टे को लेस लगा लूँगी। चारों तरफ लगाने के बाद फिर मैं क्या करूँगी, और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको साइड से नज़र आ रहा है जिसको मैंने फ़ोल्ड भी नहीं किया, इसका हम क्या करेंगे ये भी आपको दिखाया जाएगा। आप चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को हिट करें ताकि सबसे पहले आप वीडियो को देख सकें जो भी वीडियो मेरी नहीं आती है। तो देखिए जहाँ पे हमारा एज ये फिनिशिंग हो रही है दुपट्टे की, वहाँ पे मैंने इस तरह लेटर लगा के इनको इस तरह नीट कर लिया है। तो इसको ऐसे जॉइंट कर लें। आप चाहें ग्लू, यू एच यू या किसी भी चीज़ की मदद से इसको इस तरह जॉइंट कर सकते हैं। मैंने लेटर की मदद से ही इसको इसके साथ जोड़ लिया है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा मशीन के साथ इसको सेट कर लेंगे, सिलाई लगा लेंगे और फिर हम लेस की दूसरी साइड पे सिलाई लगाएंगे। आप वीडियो को फुल वॉच किया करें, कमेंट में अपना प्यार ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी ये मेहनत जो मैं करती हूँ आप लोगों के लिए, वीडियोस बनाते हैं, बहुत मेहनत से बनाते हैं, ये आपको कैसा लग रहा है काम, काम को अप्रिशिएट ज़रूर किया करें। तो ये देखें अब मैं लेस की दूसरी साइड पे सिंपल तरीके से बस सिलाइयाँ लगा रही हूँ। एक साइड पे हमने लगाते हुए कॉर्नर बना लिए थे, अब दूसरी साइड पे बिल्कुल सिंपल तरीके से आप लेस को सिलाइयाँ लगाते जाएं। और मशीन का फुट वही है जो हम पाइपिंग के लिए यूज़ करते हैं। मशीन का आधा फुट यूज़ कर रही हूँ मैं, जो नॉर्मल फुट है सिलाई के लिए जो यूज़ होता है मैंने वो नहीं इस्तेमाल किया। उसके साथ आपकी लेस के ऊपर से स्किप होगा। तो ये देखें ये लग चुकी हैं दोनों साइड पे सिलाइयाँ। और मैंने लिया है काविया, काविया को मैंने लगा लिया है स्विच। तो ये देखें इसकी पिन ब्लैक हुई है, इसकी वजह से ये आपका काविया सही से वर्क नहीं करेगा। तो आपके पास इस तरह का कोई भी पीस होगा, आप चाहें तो वो जावा या फिर दीवार के ऊपर भी इस पिन को रगड़ के तो इस तरह इसको वाइट कर सकते हैं। तो ऐसा करने से आपका काविया जो है वो बिल्कुल नए जैसा वर्क करेगा। ये देखिए किस तरह ये नीट होता जा रहा है। आप दरअसल में जब हम नायलॉन के कपड़ों को इस तरह काविया करते हैं तो उसका जो हम गरम को साफ़ नहीं करते तो वो ऊपर से इस तरह बन जाता है। अब ये देखिए मेरा काविया गर्म हो चुका है और इस तरह मैं लेस के बिल्कुल एजिस की साइड से, बाहर वाली साइड से मैं इसको कट वर्क कर रही हूँ। और बहुत ही ये आसान तरीका है। अगर आपके पास काविया नहीं है तो आप स्टोव पे रखें, चूल्हा जलाएं और किसी भी चीज़ को, अगर आपके पास ख़राब काविया है जो इलेक्ट्रिक नहीं है अब, जो नहीं चलता बिजली से, उसको आप लें और आप अपने चूल्हे के ऊपर रखें, इसे गर्म करें और उस तरीके से भी आप इसको कर सकते हैं। अगर आपके पास ख़राब काविया भी नहीं है, आप किसी नाइफ़ की मदद से या किसी भी ऐसी चीज़ की मदद से इसको आप कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आप गर्म करें तो ये नायलॉन है, बहुत जल्दी इसको हीट पहुंचती है, बहुत जल्दी ये जलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह आप बड़ी आसानी के साथ इसको कर सकते हैं। नेट को भी आप बहुत आसानी के साथ कर सकते हैं, नायलॉन को भी। तो इस तरह आप चाहें तो किसी और अपने साथ हेल्पर हैं अगर कोई तो आप उसको भी एक साइड से पकड़ा के तो फिर भी आप इसको कर सकते हैं। तो मैं इस तरह जल्दी से इसको डन कर लेती हूँ और आपको मैं इसकी दिखाती हूँ फ़ाइनल लुक कैसी लगती है। तो ये तकरीबन डन हो चुका है। ये बस हमारा थोड़ा सा रह गया है। तो आप देख सकते हैं ख़ुद भी कि ये किस कदर खूबसूरत लग रहा है। अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो आपका दुपट्टा बहुत ही खूबसूरत सी, खूबसूरत तैयार होगा। फोल्डिंग करने के बजाय आप ये वाली टिप ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर मेरे साथ बताइएगा कि आपको ये टिप कैसी लगी। तो मेरे साथ कनेक्टेड रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते रहें मेरे साथ हर नई वीडियोस में। तो बहुत शुक्रिया आप लोगों के प्यार का। अल्लाह हाफिज़।